नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। हम स्टार्ट कर रहे हैं BA 1st SEMESTER और जिसमें हम देख रहे हैं राजनीतिक विज्ञान। क्या देख रहे हैं? राजनीतिक विज्ञान के बारे में यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। और political science की बात करते हैं तो यहाँ पर हम यूनिट नंबर 1 से ही स्टार्ट कर रहे थे। यूनिट नंबर 1 का 1 क्वेश्चन हो गया। अब मैं 2 क्वेश्चन लेकर आया हूँ आपके लिए। 2 क्वेश्चन है, दंड क्या है, इसके प्रकार का उल्लेख करें। अभी तो 2-3 क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेंगे, उसके बाद में ये political science स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। दंड क्या है, इसके प्रकारों का उल्लेख कीजिएगा, अथवा दंड के उद्देश्यों का वर्णन कीजिएगा, अथवा दंड के प्रकारों का वर्णन कीजिएगा, इस पर या उस पर प्रकाश डालिएगा, ठीक है। तो इसको स्टार्ट करते हैं उत्तर के लिए। दंड राज्य के प्रमुख तत्वों में से एक है। दंड का मुख्य उद्देश्य मानव जीवन में है अनुशासन को बनाए रखना है। दंड पर विचार व्यक्त करते हुए मनु ने कहा है, राजा ही वह शक्ति है जो संपूर्ण मानव मनुष्य जाति की रक्षा कर सकता है और उसके संरक्षण के लिए राजा एक शासन के रूप में दंड का प्रयोग करता है। राजा दंड के माध्यम से धर्म के समाज में बनाए रखे और उसका संरक्षण करे। दंड वह अवस्था है जिसे संकेत, जिसे संचेत और असंचेत दोनों ही अवस्था में व्यक्ति के कार्य का नियंत्रण रखती हैं। ऐसा माना जाता है कि दंड का प्रयोग आवश्यकता से अधिक नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से दंड का भय लोगों के मन में समाप्त हो जाता है। प्राचीन विचारों के अनुसार दंड का प्रयोग तब करना चाहिए जब समाज के किसी असामाजिक तत्व की उपस्थिति देखने को मिलती है। प्रजा के लिए राजा द्वारा दंड देने की व्यवस्था अप करने का साथ ही करने के साथ ही साथ प्रजा को भी यह अधिकार दिया गया है कि राजा कोई अनैतिक कार्य करता है तो प्रजा उसके खिलाफ विद्रोह कर सकती है व राजा को उसका पद त्यागने के लिए भी मजबूर कर सकती है। दंडनीय की यह प्राचीन भारतीय अवधारणा सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक संबंधों की समग्रता से संबंधित देखने को मिल जाती है, ठीक है। अब बात करते हैं दंड के क्या उद्देश्य हैं। प्राचीन काल में दंड के मुख्य उद्देश्य हुआ करते थे। पहला, अक्षमता। इसका प्रयोग यह सुनिश्चित करने के लिए किया जाता था कि अपराधी फिर से उसी अपराध को नहीं दोहराएगा। दूसरे उद्देश्य था कि निंदा, निंदा इसके बात करते हैं इसके की बहुत निंदा की जाती थी जिससे वह शर्मिंदा हो जाए और विवश, भविष्य में कोई इनके अतिरिक्त पुनर्वास और सुधार भी दंड के उद्देश्य थे और उनका प्रयोग सजा और सुधार साधन के रूप में किया जाता था। इसमें दंड का लक्ष्य सुधारात्मक होता था, जिसके, जिसमें सुधार के से अपराध न करने की शिक्षा अंतर्गत अपराधी अपराध ना करे। ये एक प्रकार से यहाँ पर आता है कि अपराधी ना अपराध ना करे, इसलिए इसको दंड दिया जाता था। बात करते हैं दंड के प्रकार। ये अटपटे प्रकार से लिखे हुए हैं यहाँ पर, ठीक है।
अगले बात करते हैं, मनु ने सात प्रकार के दंडों का प्रयोग किया है। अब ये इंपॉर्टेंट है, मनु ने कितने प्रकार के दंडों का प्रयोग किया है? तो भाई सात प्रकार के दंड हैं, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बनेगा भाई। तो बात करते हैं अब दंडों के बारे में थोड़ा सा देख लें। पहला है तुम्हारा दिग्दंड। इसमें अपराधी से उसका अपराध स्वीकार कराया जाता, डांट फटकार बाग समझाकर छोड़ दिया जाता था, तो ये हो गया दिग्दंड, ठीक है। बात करते हैं अर्थदंड। इस प्रकार के दंड के अपराधी को उसके अपराध की सजा में आर्थिक दंड दिया जाता था। मनु ने इस प्रकार के दंड की अधिक प्रयोग की सलाह की है। मतलब पैसे की बात कर रहा है यहाँ पर, क्या पैसे की बात कर रहा है, धन की बात कर रहा है, ठीक है। उसके बाद करते हैं बाक दंड। इसका अर्थ है कि चेतावनी देना। यदि अपराधी का अपराध ज़्यादा संगीन ना हो तो अपराधी वैश्यक ना हो तो उसे चेतावनी देकर छोड़ दिया जाता था। अगली बात करते हैं बगदंड। ये तो हो गया बाक माने बोलना, चेतावनी देना, और ये बग, यह दंड गंभीर अपराध की श्रेणी में आता था। इसके अंतर्गत अपराधी की शारीरिक पीड़ा दी जाती, तो बगदंड हो गया ये। अब बात करते हैं जाति बहिष्कार का दंड। इसके अंतर्गत अपराधी को उसकी जाति, समुदाय और समाज से बाहर निकाल दिया जाता था, मतलब राज्य से बाहर कर दिया जाता था, ये हो गया। अगली बात करते हैं संपत्ति हरण दंड। इसके अंतर्गत अपराधी की पूरी संपत्ति को जब्त कर लिया जाता था और उसे संपत्ति से निष्कासित कर दिया जाता था। अगले बात करते हैं निर्वासन दंड। इस दंड के अंतर्गत अपराधी को राज्य से निकाल दिया जाता था और उसे उसे देश निकाला दे दिया। अच्छा, वो जाति का था, ये देश निकाला वाला अलग है, ठीक है। इसके अतिरिक्त दंड के अन्य प्रकारों भी देखने को मिल जाते हैं। कारावास की सजा हो गई, उत्परिवर्तन की सजा हो गई, और बात करते हैं ब्रांडिंग की सजा हो जाती है। तो इस प्रकार से हमारा क्वेश्चन नंबर जो सेकंड था वो समाप्त हो जाता है। दंड के प्रकारों के बारे में देखा, सात प्रकार से मनुदंड दंड दिए हैं, तो इनके बारे में आपको थोड़ा सा पढ़ लेना है। तो मैंने आपको पढ़ा दिया, इसको ओवरव्यू आप देख लेना एक बार और टू की स्पीड में बढ़ाकर, जो कि आपको अच्छी प्रकार समझ में आ जाए, ठीक है। तो यहीं पर वीडियो को रहने देंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।